हेलो, MISHRA CLASSES की तरफ से सभी को गुड आफ्टरनून। आज मैं नीट के विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी सूचना लेकर के आया हूं। तो जितने भी नीट के विद्यार्थी हैं, वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक ज़रूर देखें, कहीं कोई चीज़ तुम्हारे स्लिप ना हो जाए, इसलिए वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है। तुम्हें मालूम है कि 12 सितंबर को नीट का एग्ज़ाम हुआ था और वो पेपर आउट हो चुका है। कई लोग इसमें पकड़े गए हैं। अब ये कोर्स केस हाई कोर्ट पहुंच चुका है, वहां से सुप्रीम कोर्ट जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से जो भी आर्डर हो, दोबारा होगा या नहीं होगा, वही फाइनल होगा। वैसे मैं अपनी ओपिनियन तुमको बताऊं, मेरे हिसाब से 90% क्वेश्चन दोबारा, 90% पेपर दोबारा होगा, 10% नहीं भी हो सकता है। तो ऐसे केसेस में आप इंतज़ार मत करिए, आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। पेपर दोबारा हो जाता है तब भी ठीक, और जिन लोगों का पेपर किसी भी कारण से ख़राब हो गया है तो उनको दोबारा एक मौका मिल जाएगा। तो पढ़ाई आप कंटिन्यूअस रखें। इस काम में MISHRA CLASSES आपका बहुत बड़ा सहयोग कर सकता है। कैसे? MISHRA CLASSES की तरफ से बायो के पूरे साल एमसीक्यू क्वेश्चन कराए गए हैं और वो भी टोटली एनसीईआरटी बुक पर बेस्ड हैं। 15 से 20 हज़ार क्वेश्चन मैंने कराए हैं और 2021 में 85% से ज़्यादा क्वेश्चन MISHRA CLASSES की टेस्ट सीरीज से आए हैं। इसका बहुत जल्दी मैं वीडियो बना करके क्वेश्चन बाकायदा बताएंगे कि ये क्वेश्चन देखिए मेरे एनसी, नीट के एग्ज़ाम में आया है, मतलब 100% एविडेंस हम देंगे। तो यूट्यूब पर MISHRA CLASSES channel के नाम से ये क्वेश्चन पड़े हुए हैं, वहाँ पर जा कर के आप सर्च कर सकते हैं। अगर पेपर दोबारा नहीं होता है और पेपर जिन लोगों का ख़राब हो गया है वो ज़रा सा भी चिंतित ना हो, क्योंकि तुम्हें मालूम है मई में फिर नीट का एग्ज़ाम होना है। 8 महीने की बात है, लगातार जम करके ईमानदारी के साथ मेहनत करें और मई में फिर एग्ज़ाम दें और डॉक्टर बन जाएं।
तो लगातार आप जुटिए और अगर जो आपका एडमिशन हो जाता है, नीट में सिलेक्शन हो जाता है, तो एडमिशन के समय सबसे पहली प्राथमिकता होती है क्या उस स्टेट का आपका डोमिसाइल है या नहीं। मैं यहाँ पर केवल स्टेट का कटाफ बता रहा हूँ, ऑल इंडिया का नहीं। और कौन सी स्टेट का बता रहा हूँ आपको मालूम है, गुजरात के बारे में आज हम बात कर रहे हैं। तो अगर गुजरात का आपके पास डोमिसाइल नहीं है तो सिलेक्शन होने के बाद भी आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। तो डोमिसाइल ज़रूर बनवा लीजिए। एडमिशन के समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है, हमने एक वीडियो बना करके डाल दिया है। आप MISHRA CLASSES चैनल पर जा कर के सर्च करें, वो डॉक्यूमेंट का वीडियो आपको मिल जाएगा। उसमें आप देखिए कौन-कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है और जो कागज़ तुम्हारे कंप्लीट नहीं है उनको आप जल्दी बनवाइए, क्योंकि अभी आपके पास समय है। तो मेरी तरफ से गुजरात का कटाफ क्या जाना चाहिए, एक्सपेक्टेड कटाफ बता रहा हूँ। इसमें 10 से 15 नंबर का वेरिएशन आपको मिल सकता है। और ये गवर्नमेंट कॉलेज का मैं कटाफ बता रहा हूँ। तो देखते हैं क्या मैंने बताया। अगर कोई स्टूडेंट जनरल का है, उसके 590 नंबर आ रहे हैं तो इसका मतलब वो सेफ जोन में है। ईडब्ल्यूएस में अगर कोई स्टूडेंट है तो 585 सेफ जोन है। ओबीसी में भी 585 सेफ जोन है। एससी में 540 सेफ जोन है। एसटी में 500 सेफ जोन है। और अगर कोई बच्चा विकलांग है उसके 375 सेफ जोन है। ये जो मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज का बताया है, इसमें 10 या 15 नंबर का वेरिएशन मिल सकते हैं। 10 या 15 नंबर इससे ज़्यादा भी कट ऑफ जा सकता है और कम भी जा सकता है। मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात कर रहा हूँ। अगर फर्स्ट लेवल में, फर्स्ट काउंसलिंग में कट ऑफ मान लेते हैं इससे 15 नंबर अगर ज़्यादा जा रहे हैं तो लास्ट राउंड का कट ऑफ 15 नंबर कम आएगा। तो फर्स्ट और लास्ट कट ऑफ के बीच, लास्ट काउंसलिंग के बीच 15 नंबर का डिफरेंस आ जाता है। तो अगर तुम्हारे इस लेवल में नंबर आ रहे हैं, इसका मतलब लास्ट काउंसलिंग तक गवर्नमेंट की एक सीट 100% आपको मिलेगी। तो अगर ये जानकारी मेरी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए। इससे फ़ायदा ये होगा, नीट से संबंधित अगर कोई भी जानकारी हमको लगती है तो वो जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें और आप कहीं काउंसलिंग में कहीं त्रुटि न होने पाए, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बहुत ज़रूरी होता है। और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिए, जैसे ग्रुप के भी कैंडिडेट को ये जानकारी मिल जाए। और गुजरात के बच्चों के लिए जो भी नीट का एग्ज़ाम दिए हैं, भगवान से मैं प्रार्थना करता हूं कि सारे गुजरात के बच्चों जो भी नीट एग्ज़ाम दिए हैं, गवर्नमेंट में उनकी एक सीट मिल जाए गवर्नमेंट कॉलेज में और डॉक्टर बन जाए। तो अगर जो ये चैनल मेरा अच्छा लगा है तो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं, लाइक करें और फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।